चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। नमस्ते, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तंदूरी नान तवे पर कैसे इजी बना सकते हैं, देखिए आपके सामने लाई हूँ रेसिपी। तो एक कप मैदा ली हूँ और आधा कप गेहूँ का आटा है। इसमें से डालिए ज़रा सा खाने का सोडा है ये, आधा स्पून खाने का सोडा और टेस्ट के हिसाब से साल्ट डालिए। पहले मैदे को अच्छे से मिला लीजिए नमक और सोडे के साथ, पूरे एक साथ हो जाए तो इस तरह से अच्छे से मिला ले इसे। उसके बाद ज़रा सा ऑयल डालिए, कम से कम एक से दो चम्मच कुकिंग ऑयल है। इसको भी आटे में अच्छे से लगा लीजिए, ऑयल में आटा लग जाए। उसके बाद हाथों से इसे हम एक बार अच्छे से मिला के फिर आगे देखते हैं। ए, ए, कम से कम तीन से चार चम्मच दही ले लीजिए। दही हल्की खट्टी या फिर सादा दही भी चलेगा। दही को आटे में अच्छे से मिला लें। आप थोड़ा थोड़ा सा पानी लेकर एकदम सॉफ्ट सा आटा लगा लीजिए, जैसे कि जैसे हम चपाती के लिए वैसा नहीं, थोड़ा उससे स्मूथ रहना है, एकदम एकदम सा सॉफ्ट बनना है, तो ज़रा पानी ज़्यादा ही लगेगा इसमें। देखते हुए डालते हुए देखिए इस तरह से डो बना है और इसे ढक कर रख दीजिए कम से कम आधा घंटा छोड़ो तो अच्छा फूलता है। तो हम इसे है लोहे काटने के बाद फिर इसे छोड़ते हैं फूलने के लिए। तो इस तरह से नान के लिए लोया काट के रख लीजिए। फिर ऊपर से ऑयल लगा ले ताकि सूखे नहीं और इसे ढक के रख दीजिए। ये तो बढ़िया से फूल जाएंगी क्योंकि इसमें खाने का सोडा है, इसकी वजह से ये फूलता है बढ़िया सा। इसे ऑयल लगा के ढक के रखिए। अब आधे घंटे के बाद फिर हम नान बनाते हैं। अगर नान हाथों से बना पा रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो आप चकला बेलन लेकर आप ऐसा रोटी जैसा भी बेल सकते हो। हाथों से ही इसे बना लेते हैं, दोनों हाथ को पटकते हुए इस तरह से बनाते हैं। तो आप इसे चकला बेलन पर भी आप इसे बना सकते हो। हल्के हाथों से रोटी बेल लीजिए, रोटी जैसा। ये गोल नहीं बनती, टेढ़ी मेढ़ी रहती है नान। देखिए इस तरह से बना ले।
अब तवा को गरम कीजिए और तवे के ऊपर ही बना लीजिए। इसे क्या रेस्टोरेंट में या फिर ढाबा में जिसे तंदूरी पे बनाते हैं तो अपने घर में हम इसे तवे पे या फिर आप गैस के ऊपर भी इसे सेक के बना सकते हो। और इसके ऊपर से मक्खन या फिर बटर लगा लेते हैं। अच्छे से दोनों सर से सेकिए। आप ऐसे भी खा सकते हो या फिर इसके ऊपर बटर या घी लगा के भी इसे सर्व कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी रेस्टोरेंट होटल में मिलने वाले नान घर पर इजीली इस तरह से बनाइए। Thanks for watching friends.